फास्टिंग आजकल इतना ट्रेंडिंग हो चुका है ये topic, intermittent fasting, fat loss, weight loss, आखिर है क्या ये फास्टिंग? इस टॉपिक के ऊपर मैं ऑलरेडी 3 साल पहले एक वीडियो बना चुका हूँ। अल्टीमेट गाइड ही थी वो भी एक तरह की, क्योंकि तब मैं बहुत जोरों शोरों से फास्टिंग करता था। मेरी लाइफ में कोई काम नहीं था सिवाय डाइट और वर्कआउट के, तो मैंने सब कुछ ट्राई किया था तब। उसके बाद मैं एक ऑनलाइन कोच बना, मैंने इतने सारे लोगों की हेल्प करी, ब्ला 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 शिट। मेरे इंट्रोडक्शन की अब आपको शायद जरूरत नहीं है। अगर आप एक नए सब्सक्राइबर हो तो आप पिछली 2 वीडियोस भी देख लोगे तो आपको पता चल जाएगा कि मैं कौन हूं, मैंने क्या उखाड़ा है लाइफ में। So I am your virtual coach sitting beside the window trying to help you with best of my knowledge and experience. Let's get started with today's video guys. तो यार ये फास्टिंग है क्या? सबसे पहले समझो, जब हम एंशिएंट, जब अर्ली मैन स्टेजेस में हम आदिवासी थे ना, तब हम फास्टिंग पे ही जीते थे, क्योंकि हमें नहीं पता होता था कि हमें नेक्स्ट मील कब मिलेगा। शिकार करना होता था, जब मिलता था खाते थे दबा के, उसके बाद फिर फास्टिंग मोड पे चले जाते थे। तो हमारी बॉडी वैसे ही डिजाइंड है। Over the course of many generations हम इवॉल्व हुए हैं हमारे एपिजेनेटिक्स की वजह से। एपिजेनेटिक्स क्या होते हैं? एनवायरमेंटल फैक्टर्स, जो हमारे अराउंड सराउंड चीजें हैं, हमारा काम धंधा, हमारे आसपास के लोग, दुनिया, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट, कैसे दुनिया आगे बढ़ी है। अब हम जंगलों में नहीं रहते, हम शहरों में रहते हैं जहाँ पे we need to earn a living, हमें खाना पैसे से खरीदना है, किसी को मार के नहीं खाना। तो सारी की सारी लाइफ बहुत भाग दौड़ की हो गई है। जब हम आदिवासी थे तब हम सोते थे, उठते थे, शिकार करते थे, खाते थे, सोते थे, रिप्रोड्यूस करते थे। तो बस सिर्फ एक बॉडीली फंक्शंस को हमें एग्जीक्यूट करना होता था और इंसान का एक बहुत बड़ा कोई पर्पस नहीं होता था, सिर्फ सर्वाइवल होता था। फिर आज के ट्रेंड में फास्टिंग कहाँ से आई? स्पिरिचुअलिटी की वजह से। मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ उन लोगों की जो स्पिरिचुअल हैं, क्योंकि वही लोग चंद कुछ दुनिया में बचे हैं जो अभी भी अपने रूट से कनेक्टेड हैं और यूनिवर्स से कनेक्टेड है। चाहे आप भगवान में बिलीव करते हो, अल्लाह में बिलीव करते हो, किसी में भी बिलीव करते हो, सबका मतलब एक ही है, that there is a higher power that controls us. तो वो कैसे हम कनेक्ट करेंगे उससे? जब हम अपने आप से कनेक्ट कर पाएंगे, which you called solitude. Solitude का मतलब क्या होता है? आप अपने आप से कनेक्ट कर पा रहे हो। हमारे सबके अंदर एक इंसान, एक भगवान बसता है, और जब हम उससे कनेक्ट करते हैं तो हमारा जो राक्षस वाला साइड है वो टर्न ऑफ हो जाता है, जिसकी वजह से हमारी लाइफ में तरक्की होती है, हमें आइडियाज आते हैं, हमें काम फील होता है, हमें बहुत प्रोडक्टिव फील होता है, किसी के लिए काइंडनेस आती है, किसी के लिए प्यार आता है। तो वहां से ये फास्टिंग वाला कल्चर निकल के आया। तो आप कभी भी किसी मेडिटेशन सेंटर में भी जाओगे, या फिर लोग रिहैब के लिए भी जाते हैं, या अपने आप को, अपने सोल को, अपनी आत्मा को डिटॉक्स करने भी बहुत दिनों के लिए किसी भवन वगैरह में रहने जाते हैं, किसी गुरुजी की गाइडेंस के अंडर वहाँ पे। तो वहाँ का यही रूल होता है नंबर 1 कि हम आपको या तो बहुत ही लाइट खाना देंगे, लाइक लिक्विड डाइट, या फिर हम फास्टिंग कराएंगे, so that it becomes easy for you to connect with your own self. वहां से हमने एज अ टूल उसको उठाया कि चलो भाई हम इसको वेट लॉस की तरह यूज करते हैं, क्योंकि intermittent fasting is an amazing weight loss tool as well. तो अब आप एक नॉर्मल जनता हो, आप मेरा चैनल इसलिए नहीं देख रहे कि मैं आपको यहाँ पे मेडिटेशन टिप्स दूं और सॉलिट्यूड कैसे प्रैक्टिस करना है उसमें दूं।
जबकि आपको करना चाहिए वो, क्योंकि अगर आप वेट लॉस, Fat Loss या बॉडी बिल्डिंग कुछ भी कर रहे हो, चैप्टर 1 तो आपका ये क्लियर होना चाहिए कि क्या आप अपने आप से कनेक्टेड हो, do you actually know what do you want. तो इस टॉपिक को साइड में रखते हैं, कभी किसी और दिन मैं आपको अपनी स्पिरिचुअल बातें बताऊंगा। आज मैं आपको intermittent fasting के बारे में सब समझा दूंगा। तो intermittent fasting है क्या? Intermittent fasting का मतलब ये होता है कि जब आप अपनी बॉडी को खाना रिस्ट्रिक्ट कर देते हो कि भाई अब खाना नहीं मिलेगा, तो यहाँ पे अब तुझे सिर्फ पानी पे जीना है। ये है हाफ इंफॉर्मेशन। यही इंफॉर्मेशन लेके लोग गूगल पे लिखते हैं intermittent fasting, वहां पे आ जाते हैं 16.8, उनको पता चलता है कि अच्छा 16 घंटे मुझे फास्टिंग करनी है, 8 घंटे मुझे खाना खाना है, उसके अलावा मैं फास्टिंग पीरियड में सिर्फ पानी पी सकता हूँ और कुछ भी है तो मेरा फास्ट ब्रेक हो जाएगा और मेरा फैट बर्निंग बंद हो जाएगा। ये मिस इन्फॉर्मेशन है, क्योंकि फास्टिंग से नेसेसरीली मतलब ये नहीं है आपका कि आपने फास्टिंग करनी शुरू कर दी और आपका फैट बर्न होना शुरू हो गया। अगर आप फास्टिंग भी कर रहे हो और आप कैलोरिक सरप्लस में ही खा रहे हो तो आपका फैट बर्न नहीं होगा, फैट गेन ही करोगे। फास्टिंग का पर्पस वेट लॉस और Fat Loss नहीं है। फास्टिंग एक टूल है जो आपको अपने वेट लॉस और Fat Loss की डाइट पे स्टिक करने पे हेल्प करता है, क्योंकि जब आप वेट लॉस और Fat Loss कर रहे होते हो तब आपकी लाइफ में खाना बहुत कम होता है। तो अगर आप वहां पे एक रिस्ट्रिक्शन डाल दो कि मैं फास्टिंग करूंगा because of these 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 reasons, और उस रीजन के अंदर एक भी reason weight loss fat loss नहीं करना चाहिए, तो आपको बहुत प्राउड फील होगा कि चल यार अगर मैं ज्यादा देर भी सो गया ना तो मेरी फास्टिंग तो हो गई, मेरे लिवर को तो थोड़ा डिटॉक्स मिल गया, रीसेट मिल गया मेरे सिस्टम को, I am feeling light, I am feeling more focused. तो वो कैसे होगा? जब आपको फास्टिंग के रियल बेनिफिट्स पता चलेंगे। फास्टिंग के रियल बेनिफिट्स हैं, नंबर 1, वो आपको अपने आप से कनेक्ट करने पे, जो मैंने आपको बताया सॉलिट्यूड में हेल्प करता है। Number 2, it delays dopamine. तो जब आप फास्टिंग करते हो तो आपको बहुत एक्साइटमेंट होगी कि यार शाम होने के बाद मुझे अच्छा कार्बोहाइड्रेट्स मिलेंगे, मेरे को खाना मिलेगा, वाओ। तो वो जो एक मील होगा जो आप फास्टिंग पीरियड खत्म होने के बाद खाओगे ना, वो आपको जन्नत जैसा नसीब होगा। मतलब ऐसा लगेगा कि वाओ क्या स्वाद है, चाहे वो आप सिर्फ ब्रोकली या स्पिनच भी क्यों ना खा रहे हो, मैं गारंटी देता हूँ फास्टिंग के बाद जो आपका पहला मील होगा, अगर आपने ढंग से फास्टिंग करी है, जो मैं आपको इस वीडियो के एंड तक सिखा दूंगा, तो आपको बहुत मजा आ जाएगा। आपका डोपामाइन डिले होगा तो पूरे दिन आप दुखी नहीं रहोगे, पूरे दिन आप एक्साइटेड रहोगे। वर्सेस आप पहले ही मील में अपना किंग साइज ब्रेकफास्ट कर लेते हो तो आप पूरे दिन स्लो हो जाओगे। This is science. क्योंकि अगर आप एक हैवी मील खाते हो आपका इंसुलिन लेवल राइज होता है और उतनी ही जल्दी आपका इंसुलिन लेवल क्रैश भी हो जाता है। सो आपका फोकस डिक्रीज होगा ही होगा इंसुलिन की प्रेजेंस में। जब खाना ही नहीं होगा, आपके इंसुलिन लेवल्स राइज ही नहीं करेंगे, आपका ब्लड शुगर लेवल स्टेबलाइज रहेगा। सो आप ज्यादा हैप्पी फील करोगे, ज्यादा फोकस फील करोगे, दूसरे कोर्स में, दूसरे कामों में आप ज्यादा एनर्जी लगा पाओगे, क्योंकि आपका डाइजेस्टिव सिस्टम एट रेस्ट होगा। और जब डाइजेस्टिव सिस्टम एट रेस्ट होता है तो हमारा sympathetic nervous system drive activate हो जाती है। सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम ड्राइव का मतलब यह है कि फाइट और फ्लाइट मोड, कि अब तो मैं बस ये करके रहूंगा, फॉर एग्जाम्पल, आपके सामने एक चीता आ गया तो आप ये तो नहीं सोचोगे ना कि यार मैं थोड़ा मील खत्म कर लूँ फिर बच लूंगा तेरे से, तू वेट कर। आप ये सोचोगे ना my God भागना है मुझे, तो वो अलर्टनेस, वो फोकस फास्टिंग आपको देता है। इसी के साथ तीसरा बेनिफिट है, it helps you execute your high focus job. अगर मुझे क्लाइंट्स करने हैं, मेरी लाइफ में हाई फोकस जॉब भाई सिर्फ एक ही है कि मुझे अपने क्लाइंट्स को बहुत हाई फोकस में डील करना होता है। मैं उनके साथ लुंजों की तरह, बेकार कोचेस की तरह डील नहीं कर सकता। That's my life, my clients are my life. और अगर मैं उनको सॉर्ट नहीं कर पाया तो मैं रात को सेटिस्फाइड सो भी नहीं पाता। तो जब मेरा क्लाइंट डीलिंग पीरियड होता है, चाहे मेरी कॉल्स हो, चाहे मुझे टाइप करना हो, चाहे मुझे चेक इन एनालिसिस करना हो, मुझे पता है I don't need food, I just need coffee. और ये सब आपको मेरी स्टोरीज के थ्रू पता ही होगा कि मेरा लाइफस्टाइल गया है, तो मैं डेली व्लॉग्स भी डाल रहा हूँ अपने रील्स पे। Then another benefit that you get is that fasting detoxes your liver, reset कर देता है वो, क्योंकि जब आप खाना खाते हो तो आपका लिवर भी प्रोसेस करता है उसे, और लिवर में जो बाइल जूस होता है वो आपके फूड के एब्जॉर्प्शन को एनहांस करता है। तो अगर आप अपने लिवर को पूरे टाइम ओवरलोडेड रखोगे तो आपको आगे जाके फैटी लिवर भी हो सकता है, और अगर फैटी लिवर नहीं भी होता तो आपको आपके लिवर को पूरे टाइम काम करना पड़ेगा और आपका लिवर आपको शराप देगा। जब आप मरोगे ना तो आपका लिवर भी आपको गाली देगा कि साले मेरे को इतना यूज़ किया, इतना थकाया पूरी ज़िंदगी, अच्छा हुआ तू मर रहा है। तो ऐसा मत सुनो अपने लिवर से, लिवर को भी थोड़ा रेस्ट दो। जब भी आपकी बॉडी में खाने की एब्सेंस होगी तो आपका लिवर ना जो अंदर पड़ा हुआ सारा गंद है उसको डिटॉक्स करेगा, क्योंकि हमें कोई डिटॉक्स ड्रिंक्स की ज़रूरत नहीं है, हमें सिर्फ फास्टिंग की ज़रूरत है। बेस्ट डिटॉक्स मैकेनिज्म है हमारा लिवर, इतना बढ़िया इंजन है, उसको काम करने का मौका तो दो। आप उसको ऊपर से खाना देते रहते हो, वो उसी को ही लगाने में मजदूरों की तरह लगा रहता है। तो लिवर को भी प्रोडक्टिव होने का मौका मिलता है जब हम फास्टेड स्टेट में होते हैं। Then fasting enhances your insulin sensitivity. Insulin sensitivity क्या होती है? जब हमारा ब्लड शुगर लेवल राइज ही नहीं होगा क्योंकि हमने खाना नहीं खाया, तो हमारा जो इंसुलिन, पैंक्रियाज का जो हार्मोन है इंसुलिन, वो रिलीज नहीं होगा। तो जब वो रिलीज नहीं होगा तो जो इंसुलिन के रिसेप्टर्स हैं जो एक्टिवेट होते हैं कि भाई खाना आ गया है, अब खाने को तोड़ के हमें मसल में भेजना है, फैट में भेजना है, ब्लड शुगर लेवल को स्टेबलाइज करना है, ये इंसुलिन का काम होता है। तो इंसुलिन भी आराम से बैठ के आराम फरमा रहा होगा, तो उसका भी बर्नआउट खत्म हो जाएगा। तो जैसे ही आप फास्टिंग पीरियड के बाद पहला मील खाओगे तो वो मोस्ट लाइकली आपको पंप देगा, मसल पंप देगा, जहां पे नीडेड है रिकवरी के लिए खाना और न्यूट्रिशन। इंसुलिन आपका खाना वहीं पे पहले भेजेगा। अगर आप अपनी इंसुलिन सेंसिटिविटी का ध्यान नहीं रखते तो आपको डायबिटीज हो जाएगी। डायबिटिक लोग जो होते हैं उनको इंसुलिन रेजिस्टेंस होती है, डायबिटीज़ का दूसरा नाम ही यही है। तो अगर आपको डायबिटीज़ होगी then आपको दवाइयाँ खानी पड़ेंगी अपनी इंसुलिन सेंसिटिविटी को एनहांस करने के लिए। तो prevention is better than cure. Fasting अगर आप करते हो तो आपको डायबिटीज़ होने के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे। Then fasting आपकी इम्यूनिटी को इतना ज़्यादा बूस्ट कर देता है, मैं आपको बता भी नहीं सकता। जब कोविड का टाइम आया था, लॉकडाउन था, मैंने तो भाई 20-20 घंटे की भी फास्टिंग करी थी। एंड भगवान की दया से, गॉड्स विद गॉड्स ग्रेस, मैंने अपनी फैमिली को भी सब कुछ कराया, निकी को भी सब कुछ कराया, एंड हमें कोविड इतना ज़्यादा हिट नहीं करा। ऑब्वियसली नव्या बेचारी जो मेरी रियल बहन है, उसका टेस्ट चले गया था 1.5 साल के लिए, 1.5-2 साल के लिए, बट फिर भी मेरी फैमिली में सब सेफ थे। और फास्टिंग एक role, like essential role play किया फास्टिंग ने वहाँ पे। मैं यहाँ पे कोई ब्रैग नहीं कर रहा कि यार कोविड से बचने की दवाई है ये, नहीं, it's just another workout. तो अगर आप फॉर एग्जांपल अगर आप स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करते हो तो you are less likely to get injured while fighting with somebody, right? तो आपके अंदर ज़्यादा स्ट्रेंथ होगी। तो वैसे ही जब आप फास्टिंग करते हो तो हमारी बॉडी के अंदर एक हल्का सा चैलेंज, हमारे इम्यून सिस्टम को हल्का सा चैलेंज मिलता है, हम उसको हल्का सा स्ट्रेस देते हैं कि भाई खाना नहीं दे रहे, तो हमें थोड़ा सा चैलेंजिंग लगता है वो, जिसकी वजह से बॉडी उससे लड़ती है और स्ट्रांग हो जाती है। तो वो एक माइनर सा स्ट्रेस है बॉडी के लिए, जिसकी वजह से हमारा इम्यून सिस्टम इतना स्ट्रांग हो जाता है कि जब हमें डिजीजेस हिट करती हैं तो बॉडी को पता होता है कि भाई डेली बेसिस पे ना ये बंदा मेरी थोड़ी थोड़ी मारता रहता है, एक्सरसाइज भी करता है, फास्टिंग भी करता है, तो तू मेरा क्या बिगाड़ेगा। जो पैथोजेंस बाहर से आ जाते हैं या कोई वायरस हमारी बॉडी में घुस जाता है, तो intermittent fasting एक एंटीवायरस का काम करता है। और अगर आप एक ऐसे बंदे हो जो पूरे टाइम एक्साइटेड और पैनिक और एंग्जाइटी में रहता है, तो आपके मूड को ये स्टेबलाइज कर देगा, आपको काम डाउन कर देगा और आपको एक बेटर पर्सन बना देगा। आप ज़्यादा दिमाग चला पाओगे क्योंकि आपकी बॉडी में एक्सेसिव फूड नहीं होगा डाइजेशन के लिए। तो ये तो हो गए बेनिफिट्स ऑफ intermittent fasting. अब साइड इफेक्ट्स भी सुन लो। सिर्फ बेनिफिट सुन के आधी वीडियो देख के मिस इन्फॉर्मेशन, हाफ इन्फॉर्मेशन लेके चले जाते हो तो आपकी लाइफ बर्बाद हो जाती है। साइड इफेक्ट्स भी है intermittent fasting के। अगर आप एक IBS के मरीज हो, IBS में मैंने पिछली वीडियो ही बनाई थी जो, अगर आपको इरिटेबल बाउल सिंड्रोम है, कोई भी डाइजेस्टिव डिसऑर्डर है, intermittent fasting आपका सारा का सारा कंडीशन जो है उसको वर्सन कर सकता है। Intermittent fasting हर किसी के लिए नहीं है। तो है किसके लिए intermittent fasting? सिर्फ उन लोगों के लिए जो बहुत ज़्यादा पैनिक्ड रहते हैं, एक्साइटेड रहते हैं, एंशियस रहते हैं, उन लोगों के लिए जो पूरे दिन बहुत हैवी हैवी फील करते रहते हैं या कॉन्स्टिपेटेड फील करते रहते हैं, जिनको IBS-C है, लाइक IBS constipation वाला वर्जन है, उनको फास्टिंग हेल्प करेगी। पर अगर आपको IBS-D है कि आप कुछ भी खाते हो आपकी बॉडी से ऑलरेडी निकल जाता है, डायरिया रहता है, तो फास्टिंग मत करना मेरे दोस्त। डायबिटिक्स के लिए है intermittent fasting, ताकि आपकी जो मेटफॉर्मिन की डोसेज है वो कम हो जाए, क्योंकि आप अपने आप को नेचुरल मेटफॉर्मिन की डोसेज दे रहे हो इंसुलिन सेंसिटिविटी को रीसेट करने के लिए। अगर आपको फैटी लिवर है या फिर आपके लिवर मार्कर्स थोड़े ऑफ हैं, तो भी आप अपनी दवाइयों के साथ फास्टिंग करोगे तो आपका लिवर ज़्यादा जल्दी रिकवरी दिखाएगा। और उन लोगों के लिए जो बहुत बिजी हैं अपनी लाइफ में, so 2 meals a day, 3 meals a day, 1 meal a day, मेरे पास बहुत सारे ऐसे क्लाइंट्स हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप एक असिस्टेंट डायरेक्टर हो, सो ड्रीम गर्ल 2 आई थी ना, तो उनका जो असिस्टेंट डायरेक्टर है, he is been my client. तो उनकी लाइफ ऐसी है यार कि वो पूरे टाइम सेट पे रहते हैं और उनको ये चाहिए कि यार ठीक है मैं ब्रेकफास्ट कर लूँगा, उसके बाद मेरा सीधा डिनर होगा, तो ये दोनों मेरे मेजर मील्स होंगे, बीच में मैं चटर मटर करते रहता हूँ, तो उनकी चटर मटर को मैंने मैनेज करवा दिया। तो it turn out कि वो सिर्फ 2 मील्स ही खाते हैं टू मेंटेन his condition. तो ये क्या है, ये भी एक तरह की फास्टिंग है कि आपने ब्रेकफास्ट किया और सीधा डिनर किया, तो उस डिनर और ब्रेकफास्ट के बीच में अगर 12, 13, 14, 15, 16 जितने भी घंटे का गैप है, तो that is fasting. अगर आप आर्मी में हो तब भी आप फास्टिंग ही करते हो। आप कभी भी ऐसे नहीं कर सकते कि यार मेरा 2 बजे लंच का टाइम हो गया मैं खा लेता हूँ ये वो। सिर्फ और सिर्फ कॉर्पोरेट लाइफस्टाइल वाले बंदे वैसा लाइफस्टाइल जी सकते हैं कि हम डिसिप्लिन से खाते हैं इतने बजे ये वो।
90% दुनिया इतनी ज़्यादा बिजी है कि वो स्पेसिफिक टाइमिंग पे एक मील ले ही नहीं सकती, वहाँ पे आपको फास्टिंग हेल्प करेगी। अगर इसके अलावा अगर आप नॉर्मल बंदे हो और आप फास्टिंग करोगे तो आपको बहुत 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 मिजरी फेस करने को मिल सकती है। तो इसलिए चाहे आप कोई भी हो, फास्टिंग हो ना स्ट्रेंथ ट्रेनिंग की तरह लो, प्रोग्रेसिव ओवरलोड करो, ईजी वर्जन से स्टार्ट करो। अभी इस वीडियो के एंड तक मैं आपको ना पूरा का पूरा एक टेम्पलेट दे दूंगा कि कितने बजे क्या करना है, क्या नहीं करना, और एक आइडियल फास्टिंग रूटीन क्या होता है, उसको अचीव करने की कोशिश करो। हफ्ते बाय हफ्ते अपना एनालिसिस करो कि अच्छा मैंने इस हफ्ते कितने घंटे की फास्टिंग करी, कैसे खाया पिया, उसको इंप्रूव करते हुए वहाँ पे चलो। मैंने भी ना पिछले 4-5 सालों में अपने आप को बिल्ड किया कि मैं आज की डेट में ना 24 घंटे भी फास्टिंग कर सकता हूँ। ऐसा नहीं था कि मैं पहले दिन से ही फास्टिंग करना शुरू हो गया था। जब मैं छोटा था, बच्चा था ना, और मैंने गूगल पे पढ़ा था, तो मैंने उसी दिन 20 घंटे की फास्टिंग कर ली पहले दिन, और मैं बेहोश हो गया। सीरियसली मैं फेंट हो गया, क्योंकि मेरे बॉडी में blood sugar levels drastically drop हो गए। ये वही बात है कि आप पहले दिन जिम में जाके 200 किलो का डेडलिफ्ट लगा लो तो आप इंजर हो जाओगे, पर क्या 200 किलो का डेडलिफ्ट बुरी चीज़ है? नहीं। अगर आप प्रॉपरली पीरियडाइज करके अपने आप को वैसा स्ट्रॉन्ग बनाओ तो आप वहां तक पहुंच सकते हो, और जब आप वहां पे पहुंच जाओगे तो आप एक बहुत बढ़िया मस्कुलर और स्ट्रॉन्ग इंसान बन चुके होगे। तो आओ मैं आपको एक बिगिनर टेम्पलेट देता हूँ कि अगर आपने अपनी लाइफ में कभी भी पहले फास्टिंग नहीं करी तो आपको कैसे स्टार्ट करनी है। अगर आप सुबह, फॉर एग्जांपल मैं कंसिडर कर रहा हूँ यहाँ पे एक स्टैंडर्ड टाइम कि अगर आप सुबह 7 बजे उठते हो, आप इसको ना रेगुलेट भी कर लेना कि आप 9 बजे उठते हो, 10 बजे। मैं यहाँ पे आपको टाइम वैसे बता रहा हूँ कि अगर आप सुबह 7 बजे उठते हो तो आपको ये पता होना चाहिए कि मेरे को सुबह उठते ही 1-1.5 लीटर पानी चेक करना है, उसके बाद मैं जाऊँगा फ्रेश होने, उसके बाद मैं नहाऊंगा, उसके बाद मैं बिजी हो जाऊँगा, पूजा वूजा करूँगा, जो भी मर्जी करूँगा। सो 2 से 3 घंटे अपने आप को आपने ऐसे देने हैं कि मैंने सिर्फ पानी पी रखा है और कुछ भी नहीं किया। और पानी के अंदर अगर आप पिंक सॉल्ट डाल लो तो आपका फास्ट इन्हेंस हो जाएगा। हाँ, मैं आपको साथ साथ टिप्स भी दूंगा पूरा टेम्पलेट बताते हुए कि how can you enhance your fast, क्योंकि सिर्फ खाने की एब्सेंस होना और सिर्फ खाने की एब्सेंस में पानी पीना INTERMITTENT FASTING का सबसे बड़ा ब्लंडर है। फिर आपके ब्रेकफास्ट का टाइम आ जाएगा तो आपको बहुत भूख लगेगी उस टाइम पे कि यार मैं तो 9-10 बजे के अराउंड लाइक उठने के 2 घंटे के अंदर मैं ब्रेकफास्ट कर लेता हूँ। वहाँ पे ऐड करो ब्लैक कॉफ़ी। ब्लैक कॉफ़ी आपकी एपेटाइट वहाँ पे सप्रेस कर देगी, अब आपको और ज़्यादा फोकस मिलेगा, कॉर्टिसोल अवेकनिंग रिस्पॉन्स भी इन्हांस होगा। Morning coffee is the best thing that you can give to your body अगर आप INTERMITTENT FASTING कर रहे हो। तो वो जो आप कॉफ़ी का शॉट पियोगे या ब्लैक कॉफ़ी पियोगे वो आपको 3 से 4 घंटे तक एपेटाइट सप्रेस करके रख देगी। उस 3 से 4 घंटे के अंदर आपने पानी पीना है, आपको सिर्फ पानी अलाउड है। फिर 12-1 बज जाएंगे तो 12-1 बजे आपने एक न्यूट्रिशियस सैलेड बोल खाना है। वो रॉ नहीं होना चाहिए क्योंकि फास्टिंग के बाद आपका डाइजेशन थोड़ा टेंडर होता है। वहां पे आप अगर उसको वार्म अप कराए बिना ही रॉ वेजिटेबल्स दे दो तो आपको लूज मोशंस लग सकते हैं। तो इसलिए कुक्ड वेजिटेबल्स खाओ। मेरी रिकमेंडेशन ये रहेगी बेस्ट कि कुक्ड टमेटोज और कुक्ड कैरेट्स, इनको आप अपने टिफिन में ले जाओ और इन्हीं को ही खाओ। इसके ऊपर एक टिप बताता हूं मैं आपको।
अगर आप इन दोनों को ऑलिव ऑयल या कोकोनट ऑयल या मस्टर्ड ऑयल या देसी घी किसी भी हेल्दी फैट सोर्स में कुक करके ले जाओगे तो इनके अंदर जो फैट सॉल्युबल विटामिन्स है, for example vitamin A, D, E and K, उनकी एब्जॉर्प्शन एनहांस हो जाएगी, क्योंकि फैट के प्रेजेंस में ही फैट सॉल्युबल विटामिन्स आपकी बॉडी को बहुत ज़्यादा अच्छे से लगेंगे। और उसके अंदर अगर आप पालक भी डाल दो तो पालक आप रॉ खा सकते हो, क्योंकि अगर दो चीज़ें कुकड हैं तो आप एक चीज़ रॉ खा सकते हो, क्योंकि वो थोड़ी ही क्वांटिटी में खाया जाता है। पर मेरी एक रेसिपी है जो मैंने डाली भी है यूट्यूब पे, अगर आप पालक को किसी भी ऑयल सोर्स में कुक करते हो ना, तो एक तो आप बहुत सारा पालक बहुत आसानी से खा सकते हो, क्योंकि वो कुक होने पर ना बहुत श्रिंक हो जाता है और ऐसा नूडल्स जैसा बन जाता है। तो आप एक रेसिपी बना लेना जिसमें आप कैरेट्स, टमेटोज और स्पिनिच को आपने ऐसे लंबा लंबा काट देना है, तो उससे आप स्पिनिच नूडल्स बना सकते हो कि ये वेजिटेबल नूडल्स हैं और इसको मैंने ऑयल में कुक कर रखा है, हेल्दी ऑयल में। तो आप इसको जब ले जाओगे और उसके ऊपर जब आप नींबू निचोड़ लोगे ना, तो नींबू जो आपने निचोड़ा, पहली बात तो वो स्वाद बना देगा मील को पूरा, दूसरी बात स्पिनिच में आयरन की एब्जॉर्प्शन को एनहांस करेगा, प्लस जो आपने हेल्दी फैट्स में कुक किया है उस मील को, तो टमेटो के अंदर लाइकोपीन्स होते हैं, उसकी एब्जॉर्प्शन को बढ़ा देगा वो, और वो हेल्दी फैट्स कैरेट के फैट सॉल्युबल विटामिन्स की एब्जॉर्प्शन को एनहांस कर देंगे। अब ये हो गया आपका ब्रेकफास्ट, हाईली न्यूट्रिशियस, और आपको सारे के सारे इलेक्ट्रोलाइट्स भी मिल जाएंगे क्योंकि उसके अंदर नमक भी होगा, तो नमक अच्छे से खाना। और यहाँ पे मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि पिंक सॉल्ट अकेला एक अच्छा सॉल्ट नहीं है, आपको थोड़ा सा ही पिंक सॉल्ट चाहिए अपने दिन में। मेजॉरिटी ऑफ the salt आप अपना व्हाइट सॉल्ट ही रखो, क्योंकि अगर आप व्हाइट टेबल सॉल्ट को छोड़ दोगे ये सोच के कि पिंक सॉल्ट ज़्यादा बेटर है, तो आपको आयोडीन डेफिशिएंसी हो सकती है। तो दोनों का मिक्सचर लो। सुबह आपने पिंक सॉल्ट में पानी पी लिया, अब इसमें आप व्हाइट सॉल्ट लोगे। अब आपके नेक्स्ट मील और इसके बीच में कम से कम 4 घंटे का फर्क है। तो अब यहाँ पे आपने क्या करना है, इस मील को खाने के बाद आप एटलीस्ट 1-1.5 घंटे तक तो स्टफ्ड रहोगे, क्योंकि अगर मेरे जैसे भुक्कड़ बंदे हो आप, मैं भी ये वाला मील जब खाता हूँ अपनी क्वांटिटी के हिसाब से, अपनी कैलोरीज और अपनी भूख के हिसाब से आप क्वांटिटी एडजस्ट कर सकते हो इस मील की, आपको 1-1.5 घंटा भूख नहीं लगेगी। तो मान के चलते हैं अगर आपने 12 बजे ये खाया तो 1:30 या 2 बज गए। अब 2 बजे आप क्या करोगे, आपने another 1 litre of water check करना है with salt in it, and उसके आधे घंटे के बाद आपने पीनी है ग्रीन टी। अब ग्रीन टी का यहाँ पे मैं बेनिफिट आपको बताता हूँ। जब आपकी बॉडी फास्टेड स्टेट में होती है तो वो डिप्लीशन स्टेट में होती है। एक तो पानी भी पी रहे हो इतना सारा, ऊपर से फास्टेड स्टेट में हो तो आपको सुसु भी आ रहा है, आपकी इलेक्ट्रोलाइटिक डिप्लीशन वैसे ही होती जा रही है, और फास्टिंग से वैसे ही आपकी बॉडी डिटॉक्स मोड में है, तो हो सकता है कि आपको डिजीनेस, क्रैंकीनेस हो, तो वहां पे आपको ग्रीन टी सेव करेगी, क्योंकि ग्रीन टी एक बहुत अच्छा सोर्स है एंटीऑक्सीडेंट्स के लिए। ग्रीन टी के अंदर जो मेन एंटीऑक्सीडेंट कंपाउंड है EGCG, उसकी अब्जॉर्प्शन एनहांस हो जाएगी अगर आप ग्रीन टी में लेमन निचोड़ लो। तो लेमन से क्या होगा, लेमन एंड सॉल्ट आप ग्रीन टी में डालोगे, आपकी EGCG की अब्जॉर्प्शन एनहांस हो गई और आपको फिर से सॉल्ट मिल गया, तो आपका सोडियम भी सही है, आपके इलेक्ट्रोलाइट्स भी सही हैं, आपको एंटीऑक्सीडेंट्स भी मिल रहे हैं, आपको फाइबर भी मिल रहा है। जब आप फाइबर आपने खाया था जो मील 1 में, उसकी वजह से आपके ब्लड शुगर लेवल्स बहुत ही ज़्यादा स्टेबलाइज रहेंगे, क्योंकि जब हम फाइबर खाते हैं तो फाइबर की प्रेजेंस में हमारी बॉडी ब्यूटायरेट की प्रोडक्शन को एनहांस करती है, जिसकी वजह से हमारा डाइजेशन सूद होता है, जो मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में भी बताया था। प्लस फाइबर की प्रेजेंस में बॉडी इंसुलिन को ज़्यादा काम ही नहीं करने देती, क्योंकि फाइबर का काम ही सोकिंग होता है, वो पानी को भी सोक करता है, इंटेस्टाइन में भेजता है, अब्जॉर्प्शन, न्यूट्रिएंट अब्जॉर्प्शन को भी बढ़ाता है। सो फाइबर is amazing, वो सॉर्टेड है।
ग्रीन टी भी पी ली, वो सॉर्टेड है। अब ग्रीन टी आपने पी, उसके अंदर आपको थोड़ा सा कैफीन भी मिलेगा, तो इसलिए अगर आपको कैफीन टॉलरेंस को अपनी कम करना है तो आप डी कैफीनेटेड टीज भी पी सकते हो, लाइक कैमोमाइल टी, उससे नींद नहीं आएगी, आप काम डाउन ही होगे, या जैस्मिन टी, या फिर caffeine free green tea versions भी आते हैं। फिर भाई 4 घंटे निकल गए, अब आपने खाना है एक हेल्दी स्नैक। उस हेल्दी स्नैक्स के अंदर होने चाहिए नट्स, और अगर आप एक बॉडी बिल्डर और आप साथ में वेट ट्रेनिंग वगैरह भी करते हो तो आपको प्रोटीन का भी ध्यान रखना है, तो साथ में वे प्रोटीन। तो वे प्रोटीन फास्ट डाइजेस्टिंग है, नट स्लो डाइजेस्टिंग है, overall GI of the meal gets balanced. तो हमने जीआई लोड को बैलेंस करते हुए चलना है आगे, क्योंकि फास्टिंग जब आप कर रहे हो, ये सीख रहे हो अभी आप, अभी मैं आपको ये पूरी टिपिकल intermittent fasting नहीं करा रहा, ये बिगिनर्स गाइड है कि अगर आप सीख रहे हो अपने आप को तो सबसे पहले आपको भूख को मैनेज करना आना चाहिए। तो अगर वहाँ पे आप जीआई लोड का ध्यान नहीं रखोगे अपने मील्स में तो आप गिव अप कर दोगे और आपको लगेगा कि this is not for me. तो ये स्टेज 1 की डाइट बता रहा हूँ मैं आपको। तो 4 बजे आपने हेल्दी फैट्स एंड प्रोटीन को चेज कर लिया। अगर आपके पास वे प्रोटीन नहीं है और आपको नट्स नहीं खाने तो आप नॉन वेजिटेरियन हो तो आप चिकन स्टेक विद वेजीज भी खा सकते हो। अगर आप वेजिटेरियन हो तो आप पनीर भी खा सकते हो। सो गेट my point, आपको हेल्दी फैट्स और प्रोटीन की डोसेज चाहिए अपने सेकंड मील में। अभी हमने सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स और बेसिकली अच्छे से कार्बोहाइड्रेट्स पर फोकस ही नहीं करा है, क्योंकि मेरे स्टाइल से अगर आप फास्टिंग सीखना चाहोगे तो भाई पूरे दिन में आपको कार्बोहाइड्रेट से दूर रहना है। अगर आप फास्टिंग नहीं भी कर रहे, मेरी नॉर्मल डाइट में भी मैं कार्बोहाइड्रेट्स को लो रखता हूँ अपने पूरे दिन में, क्योंकि मुझे हाई फोकस काम करने होते हैं, और शाम को मैं अपने कार्बोहाइड्रेट्स बढ़ाता हूँ ताकि मैं चिल हो जाऊँ, अच्छे मूड में आ जाऊँ और अच्छी नींद भी आती है। फिर उसके बाद आप 3 घंटे तक एटलीस्ट इससे स्टफ हो जाओगे, नहीं होगे तो यहाँ पे आप अपने आप को मोटिवेट और पुश कर सकते हो, सिर्फ यहाँ पे एक मील में कि यार कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं, अभी मेरा 3 घंटे बाद डिनर ही है, 3 घंटे बाद डिनर ही है, ऐसे बोल सकते हो आप अपने आप को, पानी वानी पी के मैनेज कर सकते हो। उसके बाद जब आपका लास्ट मील होगा 8 बजे 9 बजे जब भी आप, क्योंकि जो लास्ट मील होगा ना आपका वो बहुत तगड़ा होने वाला है, तो आप उस एक्साइटमेंट में अपने आप को वेट करवा सकते हो। तो मैं भी यही करता हूँ कि जब मैंने फॉर एग्जांपल अगर 4 बजे खा लिया तो अगर मेरा लास्ट मील 11 बजे भी है ना, अब तो मैं चलो प्रो हो गया हूँ फास्टिंग में, पहले भी अगर मैं अपने बडिंग स्टेजेस में भी था तो मैं एटलीस्ट अपने आप को 5 घंटे तक भी पुश कर लेता था कि एक्साइटमेंट हो रही है, बहुत सारे कार्बोहाइड्रेट्स मिलेंगे, वाह यार स्वाद होने वाला है वो मील। उसके अंदर आप अपनी रोटी, चावल, ब्रेड, जितने भी कार्बोहाइड्रेट्स आपको खाने हैं, आप साथ में एक बड़ा सा किंग साइज मील बना के खा के 1 घंटा अपनी फैमिली के साथ बैठ के चिल करके आपको जो नींद आएगी आप मुझे याद करोगे। पर यह है कि अपने उस हैवी मील को अपने बेड टाइम से 2 घंटे दूर रखना, कि अगर आपने मील फॉर एग्जाम्पल 8 बजे खाया, 9 बजे खाया, तो 9 बजे मील खाने के बाद 1 घंटा अपनी फैमिली के साथ चिल करने के बाद अपना मी टाइम रखो, जहाँ पे आप मेडिटेशन कर रहे हो या बुक रीडिंग कर रहे हो या अपनी बंदी से बातें कर रहे हो या नेटफ्लिक्स देख रहे हो, और 11 बजे सोना, ताकि आप एक्चुअली में उसको थोड़ा नीचे जाने दो बॉडी में। सिंपल भाषा में बात कर रहा हूँ यहाँ पे मैं, वरना रात को आपको सूसू करने के लिए उठना पड़ेगा और आप परेशान होगे। तो जब आपने अपना लास्ट मील खाया, अब आपको पता है कि यार मुझे अपना नेक्स्ट मील जो है, मेरे को सोऊंगा मैं रात को आराम से 8 घंटे, आपको नींद बहुत अच्छी आएगी, सुबह उठूंगा वही प्रैक्टिस करूंगा, और मेरा जो नेक्स्ट मील है वो लगभग 14 से 16 घंटे के रेंज के बीच में आएगा। तो आपकी 14 to 16 hours of fasting आसानी से हो जाएगी अगर आप इस स्टाइल से चलते हो तो। अब ये कोई डाइट प्लान नहीं है, ये डाइट टेम्पलेट दिया मैंने आपको। इसमें जो भी आप खाते हो, आपके जो भी मील्स हैं, अगर आप मेरे क्लाइंट भी हो ये देख रहे हो तो मुझे मैसेज करने से पहले ये देख लेना कि जितने भी आपके मील्स हैं आपको वो मील्स इनकॉर्पोरेट करने। मैंने आपको एक फॉर्मेट दिया है खाने का। जब आप इसको अचीव कर लोगे ना, आराम से 3 से 4 महीने तक इसको अचीव करना, क्योंकि आप फेल भी होगे, गलतियां भी करोगे, उसके बाद हम नेक्स्ट लेवल पे जाएंगे। नेक्स्ट लेवल क्या होगा? कुछ नहीं, सिर्फ आपको fasting periods between the meals बढ़ा बढ़ा के देखना है और अपनी लाइफ के हिसाब से आपको इस फॉर्मेट को एडजस्ट कर लेना है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको 4 मील्स खाने, 3 मील्स खाने, 5 मील्स खाने, 2 मील्स खाने नेसेसरीली। आपको जितने भी मील्स खाने उस हिसाब से आप अपने आप को, आपको ये पता होगा कि यार मैं भूखा जब रहता हूँ तो मेरे अपने एनर्जी लेवल्स को कैसे बूस्ट करके रखना है, मुझे डिजीनेस नहीं होनी चाहिए, क्रैंकीनेस नहीं होनी चाहिए, फोकस नीचे नहीं जाना चाहिए, वरना you defeat the purpose of intermittent fasting. और साथ में मेरे इलेक्ट्रोलाइट्स का मुझे बहुत ध्यान रखना है। यहाँ पे कुछ supplements आपको बता रहा हूँ जो आपको बहुत हेल्प करेंगे, जो आप थ्रू आउट the day भी ले सकते हो और प्री बेड भी ले सकते हो। मैग्नीशियम, रात को सोने से पहले आपने मैग्नीशियम लेना है 200 से 400 mg। आप मेरे रिकमेंडेड ब्रांड का भी ले सकते हो, मेरे को कोई कोलैब नहीं आया उनका, मैं बहुत टाइम से यूज़ करता हूँ डॉक्टर्स बेस्ट का, या आप हेल्दी है का भी ले सकते हो। डॉक्टर्स बेस्ट मुझे ज़्यादा पसंद है वैसे। प्लस आपको अपने सॉल्ट इंटेक का बहुत ध्यान रखना है। सॉल्ट की चिंता मत करो, intermittent fasting में वो बॉडी सब निकाल देगी, पानी आपके अंदर वैसे ही इतना सारा जा रहा है, तो सॉल्ट का इंटेक बढ़ा के रखना। प्लस अगर आप फ्रूट्स एंड वेजीज सही ले रहे हो तो आपका पोटेशियम इंटेक सॉर्टेड रहेगा, पर अगर आप नहीं ले पा रहे फॉर सम रीजन तो पोटेशियम का भी supplement low. And last but not the least, taurine का सप्लीमेंट। अगर ये 4 supplements आप ले रहे हो आपके इलेक्ट्रोलाइट्स भी सॉर्टेड रहेंगे। और ये सारे फॉर्मेट में जो मैंने आपको अब्जॉर्प्शन एनहांस करने वाली टेक्निक्स भी बताई हैं, अगर आप उनको यूज़ करते हो तभी आप intermittent fasting करने के लिए एलिजिबल हो। अगर आप बिगिनर की तरह एक मिस इन्फॉर्मेशन, हाफ इन्फॉर्मेशन पे बेस्ड intermittent fasting practice करते हो कि मैं बस खाना बंद करा हुआ है, मैं पानी पी रहा हूँ, पानी पी रहा हूँ, भाई शाम होते होते ना आप ऐसे हो जाओगे कि चक्कर आ रहे हैं, मूड ख़राब है, नर्वसनेस हो रही है। तो इसीलिए इन टिप्स को यूज़ करके ही intermittent fasting स्टार्ट करना। अगर इस वीडियो से आपकी हेल्प हुई हो, बहुत लंबी हो गई है वीडियो ऑलरेडी, तो मैं ये वीडियो को यहीं पे कट करूंगा। और लाइक भी दबाना ताकि इस वीडियो की रीच बूस्ट हो और ये मल्टीपल लोगों तक पहुंचे, क्योंकि मैं चाहता हूं कि अगर फास्टिंग कर रहे हो तो आप एक्चुअली में उसके बेनिफिट्स रीप आउट कर पाओ और फास्टिंग को गाली मत दो बाद में, क्योंकि आपने गलत तरीके से करी। I see you in my next video guys. कोई भी डाउट हो नीचे पूछ लेना, I will answer them all. I love you all, bye guys.